भी
ने और मेरे चाचा ने मारा है। वैसे भी पीता था, मार पिटाई करता था बहुत ज़्यादा, शुरू से ही दुखी थी। मेरी मम्मी तो मर गई, इंसाफ चाहिए। बाकी एक बात कहना चाहूँ, कोई अपनी बेटी ने ब्याह नहीं इसे दरिंदा के मत ब्याहियो, और जब ब्याह दो नहीं तो वह बड़ी बेटी एक बार नु कह देनी मैं दुखी हूँ, उसकी सुन लियो।
नमस्कार, मैं सत्येंद्र कुमार, आप देख पा रहे हैं News24 Lite। इस वक्त की हम बात करें तो dadri के अंदर मौजूद और एक बहुत बड़ा मामला, गंभीर बहुत ज़्यादा मामला इसलिए बन जाता है कि जब गांव के जो मान्य व्यक्ति होते हैं, सरपंच होता है और भी बड़े बुजुर्ग होते हैं, किसी मामले को दबाने की कोशिश जब करने लगते हैं। इसी मामले में एक 40 और 42 के आसपास एक महिला थी जो, अ, सुबह के समय और उसको जान से भी मार दिया जाता है। उसके परिवार के लोग मेरे साथ मौजूद हैं, बातचीत कराएंगे। बात करा तो बताओ, सुबह आपके पा-, आपकी मम्मी की बातचीत आपके साथ कि कब सी हुई थी?
मेरे साथ तो कल मेरे साथ तो कल हुई थी, सुबह मेरी मौसी के साथ हुई थी।
कौन पकड़ने की जरूरत
से मेरे पापा ने और मेरे चाचा ने मारा है। वैसे भी पीता था, मार पिटाई करता था बहुत ज़्यादा, शुरू से ही दुखी थी। मेरी मम्मी तो मर गई, इंसाफ चाहिए। बाकी एक बात कहना चाहूँ, कोई अपनी बेटी ने ब्याह नहीं इसे दरिंदा के मत ब्याहियो, और जब ब्याह दो नहीं तो वह बड़ी बेटी एक बार नु कह देनी मैं दुखी हूँ, उसकी सुन लियो।
भी दरिंदा है, इसी तरीके की हरकतें करता है। तीन महीने बाद, छह महीने बाद इस लड़की का भी यही असर होगा। अगर पूरे गांव ने, समाज ने या कानून व्यवस्था ने अगर इन दरिंदों को, अगर ये आज कोई इनके ऊपर एक्शन नहीं लिया तो इनकी ये लड़की भी थोड़े दिन के मेहमान है, ये यही काम करेंगे उसके साथ।
भाई सबसे बड़ा सवाल ये भी है, जब
सुना नहीं, उसने बहुत बार कही, बहुत बार कही मैं दुखी हूँ, मैं मार देगा, मैं मर जाऊंगी, किसी ने को नहीं सुना। उसने मैं कहना चाहूँ मेरी तो मर गई, आगे कोई अपनी बेटी की एक के बारे में सुन लियो बाबा बच सके।
मौसी जी कौन है? जी आपके पास बातचीत हुई, आपके पास फोन आता है, क्या कुछ उस टाइम कहा था?
जी मेरे पास है ना सुबह छः बजे मैंने फ़ोन कराया था उसके पास, छः बज के सत्रह मिनट पे उसके साथ बात हुई मेरी, रोने लग रही थी, नु कहती कि मेरे नून मिर्च के सोटे के साथ मारा है रात को। फिर मैंने उससे बोला कि तेरा छोटा देवर कित है, वो उसके धोरे रहा करे, उसके पास रोटी खाया करे, उसके कारण भी वो बहुत ज़्यादा पिटा है, क्योंकि वो उसने मतलब दारू पी का वो भी उसने ब्लैकमेल करा है, हमारा पिटा है, तो वह रोटी नहीं देती, तो उसका बटे उसने मारा है कि तू मेरे भाई ने रोटी क्यों नहीं देती। मैं बोली वो कित है, बोली वो भी उरे गड्ढा है, उसने गाली दे के बोली कि वो भी उरे गड्ढा है। फिर मैं बोली उसने छुटवाया कौन तू, तो बोली इतना मतलब बोलते हैं कि छुटवाया कौन नहीं। उसके बाद तो उसका फ़ोन कट गया, उसके बाद उसका फ़ोन मिला नहीं।
मतलब यानी कि बीच में बात करते हुए रोक दी।
मैं दोबारा उसका फ़ोन ट्राई कर, हाँ बात करते करते फ़ोन कट कर, कर दिया। उसके बाद मैंने फ़ोन मिलाया, फ़ोन को नहीं मिला। उसके बाद मैंने अड़ोस पड़ोस में फ़ोन करके ना पूछी कि भाई मेरे घर पर रोला होया था, तो उन्होंने बताई कि तेरे घर पर रात ने बारह एक बजे रोला हो रहा था, खूब गाली गाली गलोच हो रहा था, खूब तेज बोल रहे थे।
फिर मैंने मेरे जेठ के लड़के द्वारा फ़ोन करा, उस तक कई भाई जाकर ना संभाल एक बार कुछ बात है, वह भी नहीं आए, कोई नहीं आया घर पे, किसी ने आकर नहीं संभाला। मैं मेरे बच्चा ने स्कूल में भेज के मैं स्वीजन तो बोली कि भाई चल लांगे आप घर पे। मैंने करीब दस बज गए थे, मैं बोली कि भाई ये बात चल लांगे। उस टाइम पे जिसका मैं ब्याह रखी हूँ उस आदमी का फ़ोन आया मेरे द्वारा, वो बोला कि बड़का ने लेकर गांव में चली जा, अरे तेरी बेबे मर गई फांसी खा के। मैं बोली मरी को नहीं, फिर तो मारी गई है। उसके बाद बोला, मतलब फ़ोन काट दिया। मैं बोली मैं गलवाऊंगी सब ने। उसके बाद उसने फ़ोन काट दिया। फिर दोबारा तो फ़ोन करके बोला कि तेरे घर के उधर फ़ोन कर दे और आ जाऊंगे। मैं क्या किसी उधर फ़ोन को नहीं कर दी, मैं सिर्फ थाने में जाऊंगी और मैं कार्रवाई करूंगी, मैंने मेरी बेबे मारी गई है। इतनी कहे पाछे वो मेरे तक गाली देकर उसने फ़ोन काट दिया। फिर उसने मेरे घर के उधर फ़ोन कराया है, नून तो मेरे घर के बुलाए हैं। बाद में मैं सीधी थाने में गई हूँ। थाने में जाकर मैंने केस कर दिया। मैं कहा मेरी बेबे मार दी गई है और दोनों ने मिलकर मारी है, क्योंकि मेरे को पता था पहले से मारते हैं। फिर मैं गई अपने बच्चा ने लेकर वहाँ से बोल कर वहाँ से पीसीआर भेज दी गई गांव में, मेरी बहन के घर पे पीसीआर भेज दी गई। और फिर हम गए, हमारे जाने के बाद हमने देखा बेड के ऊपर लेट लेटी थी वहाँ, उसके गले में मतलब कुछ नहीं था, निशान थे हर जगह पे, हाथों पे, कड़ पे,
यानी रस्सी की, रस्सी का निशान नहीं था, लड़ाई के झगड़े का निशान था।
लड़ाई झगड़े के, मारपीट के, और रस्सी के साथ, चुन्नी के साथ गर्दन कस के, मतलब यूं तो है ही को नहीं, अगर फांसी होगी तो यूं आड़ा जाओगा, उसका ये आड़ा निशान है पूरी गर्दन के ऊपर। फिर वहाँ पे चेकिंग हुई, लेडी पुलिस भी आई, उन्होंने अपने कार्रवाई करी। उसके बाद बार बार बोल रहे थे कि समझौता कर लो, समझौता कर लो, कोई बात नहीं, मम्मी तो मर गई, अरे बाप ने तो बचा लो। मैं कहा बाप ने तो मारी है, बाप ने हम क्यों बचा ला, और दोनों जनों ने मिलकर मारी है, उसके देवर ने और उसके आदमी ने, क्योंकि अकेले के काबू में नहीं आती वहाँ, और दोनों ने मिलकर मारी है। वहाँ पर डंडा भी पड़ा था, वहाँ पर नून मिर्च का सोटा भी पड़ा था, और वहाँ पर फुगनी भी पड़ी थी, जिनके साथ उसको मार मार के और बेरहमी से बेदर्दी से बुड़के भी भर रखे हैं उसके।
खाट की बाई, खाट की बाई भी पड़ी थी, खाट की बाई भी पड़ी थी।
उसके बाद
अगर उसने सुसाइड करनी होती ना सर तो वो बोलती, जब फोन पे बात हो रही थी कि मेरे को, मैं ऐसा कोई कर्म करने जा रही हूँ, तो उसने ऐसा तो कुछ बोला ही नहीं कि मैं सुसाइड करना चाहती हूँ। तो उसके बाद जो फ़ोन पे बात हुई है तो उसके बाद उन्होंने कार्रवाई करी है इसकी। तो ये मतलब लगता है जो हालात दिख रहे हैं।
वहाँ से फोन किया गया था, मतलब जिसने फांसी दी है देवर ने और उसके आदमी ने, उस देवर ने फोन कराया अपने घर परिवार के लोगों द्वारा कि वह फांसी खा ली और आ जाओ। उनने भी आकर बताई है मेरे तक कि भी हमने आकर देखे है नहीं तो हमने बेड के ऊपर पड़ी पाई है, हमने कहीं भी लटकी नहीं पाई है, और नहीं किसी तरह का कोई
सर फांसी भी अगर सुनो, अगर वह फांसी भी अगर उसको आई है ना तो वह दी गई है, वो फांसी पे लटकाई गई है चुन्नी डाल के, या दोनों ने हाथों से खींचा।
क्लू नहीं है किसी तरह का।
ये चीज का तो देखो जी, अब हम बग,
भाई साहब आप
नीचे उतारती ना तो किसी ने देखी है, ना हम में से देखी कि ऊपर से उसको नीचे उतारा है, ना कि कोई भी नहीं था वहाँ पे, ना मैं हमें कोई कहने वाला मिला कि
ना उसके घर परिवार वाले ने किसी ने
सारी जिंदगी होगी जी वो दुखी थी।
उसको उतारा है।
हर साल में वो छः महीने तीन महीने उसको आना पड़ता था, दरिंदों की तरह पीटता था, कोई काम नहीं करता था, बिल्कुल आवारा किस्म का आदमी था। गांव के किसी भी आदमी तो पूछ लो, या तो जुआ खेलता था या ताश खेलता था, और जितना भी पैसा कमाता था वो सारा अपना नशे और अपने अयासियों में और अपने ऐबों में उड़ाता था। और सारे दो तीन हैं इसके भी जो पति हैं और, और भी हैं, वो सारा सबका मटिया मेट है, काम कर दे को नहीं, ये काम कर है बस। लुगाइया ने पिटे है, दारू पीवे हैं, लुगाइया ने पिटे है, पूरा काम तमाशा देखे है।
ये बात करा सदर जो थाने में पहुंचे थे,
मेरे घर वाला भी, मेरे घर वाला भी ऐसा ही है, डेली दारू पीता है, डेली। अभी दस पंद्रह दिन पहले वो मतलब बीमार हो गया था, मेरे पास फोन आया गाड़ी वाले का कि भाभी बीमार हो गया, एडमिट करवा रखा है, उसने ले जा, मतलब आ दे, आके देख ले। चली गई मैं वहाँ पे, देखा, मैंने पूछा तो बोले कि भाई ड्रिंक ज़्यादा करे है, बीड़ी ज़्यादा पीवा है, इसके कारण परेशानी है, भाई बीड़ी कम करवा दो, दारू कम करवा दो, ठीक हो जाओगा। उसने बना लिया बहाना, बोले मेरा तो हार्ट अटैक की बीमारी है, घर ले आई। मैं फिर भी सब कुछ संभाल रही थी बड़े अच्छे थे, क्योंकि मैं शुरू से ही अपने घर में खुद संभालूं। तीन दिन वो घर आ रुका, तीन दिन के बाद उसने मेरे साथ लड़ाई करनी शुरू कर दी, क्योंकि मेरा, मैं उसके साथ कई दिन मतलब छः सात साल से मेरा उसके साथ संपर्क नहीं है, मैं सिर्फ अपने बच्चों के साथ रहती हूँ, मेरा उस आदमी के साथ कोई ताल्लुकात नहीं है।
अच्छा जी, देखो
फिर उस आदमी ने मेरे को मारा पिटा बहुत। उसके बाद मैं रोई, मैंने बोला कि मैं तलाक का केस करूंगी।
आपने इससे पहले पुलिस से संपर्क क्यों नहीं कराया?
मैं जा रही थी पुलिस के पास, लेकिन ये मेरे बच्चे मेरे को मना कर देते, बोले हम रुल जावांगे।
एक बार कराया था पुलिस द्वारा, पुलिस वाले बोले लाग तो कोनी रही कि मैं मार के घेरो जिब हम कार्रवाई करांगे।
वो मरे गई, और ये मरने का रीजन यही है कि
और ईब, ईब मेरी जान ना खतरा है, मेरी जान ना खतरा, मेरी बाढ़ मार दी गई, कल को मेरे को मार दिया जाएगा, हमें छुटकारा चाहिए, इंसाफ चाहिए।
अगर आज कानून ने इनके ऊपर उचित कार्रवाई नहीं करी तो ये लड़की भी थोड़े दिन की मेहमान है, क्योंकि वो।